लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कैसे ओनिजुका ने अपनी जान पर खेलकर हिदेमी की लाइफ बचाई थी। ये देखकर वहाँ के लोग बहुत ही खुश होते हैं। अब आगे, अब हमें एपिसोड के स्टार्टिंग में एक रिपोर्टर को दिखाया जाता है, जो कि ओनिजुका का इंटरव्यू लेने आई थी कि आखिर उसने कैसे एक छोटी बच्ची की जान बचाई अपनी लाइफ को रिस्क में डालकर। वो ये सब बोली रही होती है, तभी वहाँ पर ओनिजुका आता है, जिसने डायनासोर का कॉस्ट्यूम पहन रखा होता है। ये देखकर वो लड़की डर जाती है। तब ओनिजुका कैमरे के सामने आकर कहता है, हेलो, मेरा नाम एकिची ओनिजुका है और मैं 22 साल का हूँ और फ़िलहाल अभी तो मैं बैचलर हूँ और मेरा फेवरेट हॉबी है कॉस्ट्यूम पहनना। ये देखकर नोबुरा और काकोजी सोचते हैं, आखिर ये बंदा है क्या? ये कभी सुधरने वाला नहीं है। तभी वहाँ रिपोर्टर आते हुए पूछती है, ओनिजुका सर, आपने एक अजनबी लड़की के लिए अपनी जान खतरे में डाल दी, आखिर आपने कैसे किया? तब ओनिजुका बोलता है, ये तो मेरा फ़र्ज़ था, बेशक मैं एक टीचर हूँ, लेकिन फंडामेंटल ड्यूटीज़ को फॉलो करना मेरा रूल है। तभी वो अचानक से एक बोर्ड को सामने लाते हुए कहता है, मेरा नाम ओनिजुका है और मैं बाईस साल का हूँ, फ़िलहाल तो मैं सिंगल हूँ और मैं अपने लिए गर्लफ्रेंड ढूंढ रहा हूँ, तो कोई भी मुझे टीवी पे देख रहा है तो वो मुझे कांटेक्ट कर सकता है। और हमारा गर्ल टाइप है ननाको। तभी रिपोर्टर उसके बात को काटते हुए कहती है, ओनिजुका सर, आपने उस लड़की के लिए अपने पेट में तीन गोलियाँ भी खाई, क्या ये सच है और आपको दर्द नहीं हुआ? ये सुनकर ओनिजुका बोलता है, उस लड़की को बहुत इमोशनल इफ़ेक्ट पड़ा होगा, उसके हिसाब से तो वो तीन गोलियाँ मेरे लिए कुछ भी नहीं है। फिर वो बोलता है, वेल, जो भी लड़की मेरी गर्लफ्रेंड बनना चाहती है उसकी एज लिमिट है अंडर नाइनटीन। ओके, तो जो लड़की अप्लाई करना चाहती है वो मुझे कॉन्टेक्ट कर सकती है। अब हम एक लड़की को देखते हैं जो कि ओनिजुका का ही इंटरव्यू देख रही होती है और वो कॉल पर बात कर रही होती है। तभी उधर साइड से एक लड़की कहती है, ये तुम्हारे लिए बहुत ही मज़े का काम होगा, तो क्या तुम इसे करना चाहती हो? ये सुनकर वो लड़की कॉल काट देती है और फिर वो ओनिजुका का इंटरव्यू देखने लगती है। इधर हम देखते हैं कि उस लड़की को कॉल मियाबी ने किया था। तब उसकी दोस्त उससे पूछती है, क्या काम हो गया? तब मियाबी कहती है, ऑफ कोर्स, मुझे लगता है वो इस काम में बहुत ही इंटरेस्टेड है। अब तो ओनिजुका काम से गया। इधर हम देखते हैं कि ओनिजुका उस रिपोर्टर के पीछे भाग रहा होता है और ये सीन यहीं कट होता है। अब हमें एक बार का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर ओनिजुका का दोस्त यू उससे पूछता है, क्या तुम्हारे पास अभी तक कोई लड़की का लेटर आया? तब ओनिजुका बोलता है, नहीं। ये सुनकर यू हंसने लगता है। तब ओनिजुका बोलता है, मे बी इसलिए नहीं आया होगा क्योंकि बहुत से लड़कियों ने एक साथ लेटर भेजा होगा और इसी कारण पोस्ट ऑफ़िस पे काम बढ़ गया होगा, तो लगता है कल मेरे पास सारे लेटर आएँगे। ये सुनकर यू कहता है, सुन, तेरे पास किसी भी लड़की का लेटर नहीं आएगा क्योंकि तू एक नंबर का स्टूपिड है। ये सुनकर ओनिजुका बहुत ज्यादा गुस्सा होता है और वो उससे गुस्से में पूछता है, आखिर तू इडियट किसे बोल रहा है? तब रियू भी गुस्से में कहता है, हाँ तुझे ही बोल रहा हूँ, आखिर डायनासोर का कॉस्ट्यूम स्कूल में कौन पहनता है? तभी वहाँ पर एक लड़की आती है जो उनसे कहती है, तुम सब वापस से फाइट कर रहे हो, इतने सालों में तुम दोनों बिल्कुल भी चेंज नहीं हुए, तुम हमेशा से फाइट करते रहते हो। ये देखकर यू कहता है, नगीसा तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तब ओनिजुका भागते हुए उसके पास जाता है ताकि वो उसे किस कर सके, लेकिन बीच में ही रियू उसे पकड़ लेता है क्योंकि नगीसा उसकी गर्लफ्रेंड है और वो उसे कहता है, तू मेरी गर्लफ्रेंड से दूर रही हो। ये सुनकर ओनिजुका बोलता है, तू कितना सेल्फिश है। अब हम देखते हैं कि वो तीनों ड्रिंक कर रहे होते हैं। तब नगीसा ओनिजुका से बोलती है, मैंने तुम्हें आज टीवी में देखा था और तुम बिल्कुल एक टीचर की तरह लग रहे थे। ये सुनकर ओनिजुका खुश होते हुए कहता है, मैंने बस बहुत ही ट्रेनिंग की थी।
ये सुनकर रियू उससे कहता है, झूठ बोलना बंद करो। तब नगीसा ओनिजुका से कहती है, तुम अब एक टीचर बन चुके हो और तुम्हारी लाइफ में बस एक लड़की की ज़रूरत है, उसके बाद तुम्हारी पूरी लाइफ सेट हो जाएगी। ये सुनकर ओनिजुका उसके पास जाते हुए कहता है हाँ तुमने सही कहा, मैं फ़िलहाल मैं बहुत ही परेशान हूँ क्योंकि मेरे पास एक भी लड़की नहीं है। फिर वो उससे बोलता है कमोन तुम्हारे कॉलेज में तो बहुत सारी लड़कियाँ होगी तो क्या तुम मुझे उनसे नहीं मिलवाओगी? ऊपर से तुम बहुत ही सुंदर हो। ये सुनकर नगीसा थोड़ा शर्माने लगती है। तब रियू उसे मारते हुए कहता है, दूर रह मेरी गर्लफ्रेंड से। और फिर वो दोनों एक दूसरे से लड़ने लगते हैं और दुकान का सामान तोड़ने लगते हैं। ये देखकर नगीसा उनसे कहती है, शांत रहो तुम दोनों। अब हम ओनिजुका को देखते हैं जो अकेले पार्क में बैठकर सोच रहा होता है, आखिर यू अपने आप को समझता क्या है? वो एक लड़की के लिए मुझसे फाइट करना चाहता है। फिर वो एक स्टिक उठाकर एक ड्राइंग बनाने लगता है कि आखिर उसे कैसी लड़की चाहिए। वो उसमें बनाता है कि उसे एक बड़ी बाल वाली लड़की चाहिए जो कि बहुत ही सुंदर हो। तभी उसे एक कॉइन मिलता है। ये देख कर वो बोलता है, आज तो मेरा दिन बहुत ही लकी है, मुझे एक कॉइन मिला है। अगर मैं इसे नदी में फेंकते हुए विश मांगूँगा तो मेरी विश पूरी हो जाएगी। फिर वो कॉइन को नदी में फेंकते हुए विश माँगता है कि मुझे एक बहुत ही सुंदर लड़की मिल जाए। तभी हम देखते हैं कि नदी में से वही लड़की निकलती है, जो कि उसे टीवी पर देख रही थी। ये देखकर ओनिजुका शॉक्ड होते हुए सोचता है, ये तो वैसी लड़की है जैसा मैंने ड्राइंग बनाया था, क्या मेरा लक इतना अच्छा है? कहीं वो कॉइन काम तो नहीं कर गया? फिर वो लड़की उसके पास आते हुए पूछती है, क्या तुम्हारा नाम ओनिजुका है और तुम स्कूल के टीचर हो? मैं तुम्हारी बहुत ही बड़ी फ़ैन हूँ। ये देखकर ओनिजुका को बिलीव नहीं होता और वो मन ही मन सोचता है, क्या मुझे चढ़ गई है या फिर मैं कोई सपना देख रहा हूँ? फिर वो देखता है कि वो लड़की वहाँ पर नहीं होती और वो लड़की उसके बाइक पे चढ़ जाती है। तब ओनिजुका खड़े होते हुए कहता है, ओए, मेरी बाइक से हटो, ये मेरी बाइक है। ये सुनकर वो लड़की कहती है अच्छा ऐसी बात है, चलो हम दोनों कहीं चलते हैं। ये सुनकर ओनिजुका बोलता है, लेकिन कहाँ पर? तब वो लड़की बोलती है, तुम्हें नहीं पता हम दोनों कहाँ जा सकते हैं। ये सुनकर ओनिजुका को लगता है कि ये लड़की मुझे लव होटल ले जाने को बोल रही है और फिर वो खुश होते हुए लेकर जाने लगता है। अब ओनिजुका रास्ते में उस लड़की से उसका नाम पूछता है। तब वो लड़की बताती है कि मेरा नाम उरुमी कंजाकी है। ये सुनकर ओनिजुका बोलता है, तुम्हारा नाम बहुत ही अनयूजुअल है। फिर वो उससे उसका एज पूछता है। तब वो लड़की कहती है, मैं उन्नीस साल की हूँ। ये सुनकर ओनिजुका बहुत ज़्यादा खुश होता है क्योंकि वो एक उन्नीस साल की लड़की से ही शादी करना चाहता है। तभी वो लड़की उसे आगे से राइट मुड़ने को कहती है। ये देखकर ओनिजुका उसे वहाँ पर लेके जाता है। तब वो देखता है कि वो लड़की उसे एक लॉन्ड्री शॉप पर लेके आई होती है। अब वो दोनों उस शॉप में जाते हैं जहाँ पर वो लड़की अपने कपड़े उतार देती है और फिर वो ओनिजुका की तरफ़ बढ़ने लगती है। ये देखकर ओनिजुका बहुत ज़्यादा खुश होता है। तब वो लड़की ओनिजुका के टी शर्ट निकालने लगती है। तब ओनिजुका सोचता है, कहीं मेरे साथ ये वो तो नहीं करने वाली। लेकिन हम देखते हैं कि वो लड़की उसका टी शर्ट निकाल कर खुद पहन लेती है और वो अपने कपड़े को धोने के लिए वॉशिंग मशीन में डाल देती है। फिर वो उससे कहती है, अगर मैं ऐसी रहती तो मुझे ठंड लग जाती, इसलिए मैंने तुम्हारा टी शर्ट पहन लिया। ये सुनकर ओनिजुका उससे पूछता है, क्या तुम मुझे यहाँ पर लेकर आना चाहती थी? तब वो लड़की कहती है, ऑफकोर्स, ताकि मैं अपने कपड़ों को सुखा सकूँ। फिर वो उससे पूछती है अच्छा बताओ तुम कहाँ पर लाने की सोच रहे थे? ये सुनकर ओनिजुका बोलता है, नहीं तो मैं यहीं पर लाने की सोच रहा था। अब वो लड़की अपने पर्स से एक एक करके लड़कियों के कपड़े निकालने लगती है और उसे ओनिजुका को पहनाने लगती है।
ये देखकर ओनिजुका उसे मना करता है, लेकिन वो लड़की उसे पहना ही देती है। तब ओनिजुका उससे कहता है, मैं एक जोकर की तरह लग रहा हूँ। ये देखकर वो लड़की कहती है, नहीं, तुम बिल्कुल ठीक लग रहे हो। और फिर वो अपने कपड़ों को फाड़ने लगती है। ये देखकर ओनिजुका मनी मन सोचता है, आखिर ये करना क्या चाहती है? इधर वो लड़की उस शॉप से भागते हुए पुलिस वालों के पास जाती है और वो पुलिस वालों से कहती है, वो आदमी मेरे साथ। ये सुनकर वो पुलिस वाले ओनिजुका को पकड़ने के लिए भागते हैं। तब ओनिजुका वहाँ से भागते हुए कहता है, मैंने कुछ भी नहीं किया, ये सब उस लड़की ने किया है। ये देखकर वो लड़की हंसने लगती है और ये सीन यहीं पे कट होता है। अब हमें स्कूल में मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर ओनिजुका पढ़ा रहा होता है और वो बहुत ही ज्यादा गुस्से में होता है। ये देखकर मोराई अपने दोस्तों से पूछता है, आखिर ओनिजुका सर आज इतने गुस्से में क्यों है और वो इतने इरिटेट क्यों लग रहे हैं? तब दूसरा वाला बोलता है, ऑफकोर्स सी बात है, क्योंकि कल रात उन्हें पुलिस वालों ने पकड़ लिया था एक मोलेस्टेशन के केस में। तब मोराई उससे पूछता है, क्या ये सच है कि उन्होंने एक लड़की को मोलेस्ट किया है? तब तीसरा वाला कहता है, नहीं, वो लड़की वहाँ से गायब हो गई थी, इसलिए ओनिजुका सर को पुलिस वालों ने छोड़ दिया। इधर उनकी बातें ओनिजुका भी सुन रहा होता है। तब वो गुस्से में बोर्ड पर अपने नाखूनों को घसीटते हुए कहता है, सबके सब शांत हो जाओ। ये सुनकर बच्चे चिल्लाते हुए कहते हैं, प्लीज ओनिजुका सर, आप ये साउंड मत निकालो। ये देखकर कागोजी बोलता है, इनका तो रोज का काम है। और फिर वो जैसे ही खिड़की से बाहर देखता है, वो देखकर शॉक्ड हो जाता है और ये सीन यहीं पे कट होता है। अब हमें पीटी वाले सर को दिखाया जाता है, जहाँ पर वो बच्चों की ट्रेनिंग करवा रहे थे। तभी वहाँ पर वही लड़की आती है और उनके सामने से गुजर जाती है। ये देखकर पीटी वाला भी शॉक्ड होता है। इधर हम ओनिजुका को देखते हैं, जो कि क्लास में बच्चों को मारते हुए कहता है, मैं तुम्हें कितनी बार बताऊं, वो सब उस लड़की ने किया था, वो मुझे फंसाना चाहती है। ये सुनकर वो बच्चा बोलता है, लेकिन ऐसी हरकतें कौन करता है, तुमने ही तो अपने सर पे लड़कियों की चड्डी पहनी थी और तुमने बहुत सारे अजीब से कॉस्ट्यूम भी पहने थे। तब ओनिजुका कहता है, ये सब मैंने खुद से नहीं पहना था, बल्कि उस लड़की ने पहनाए थे। तभी वहाँ पर उरुमी आती है, जो उससे कहती है, आखिर आपकी बात कौन नहीं मान रहा, आप इतने अच्छे टीचर हो। ये सुनकर ओनिजुका खुश होते हुए कहता है, देखा, कोई तो मेरी बातों पर बिलीव कर रहा है। फिर वो जैसे ही कंजाकी को देखता है, तब वो चिल्लाते हुए कहता है, ये वही लड़की है जिसने मुझे कल रात फंसाया था। तब वो लड़की बैठते हुए ओनिजुका को हेलो बोलती है। ये देखकर ओनिजुका उससे पूछता है, आखिर तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? तब कंजाकी बोलती है, क्योंकि मैं इसी क्लास में पढ़ती हूँ। ये सुनकर ओनिजुका चिल्लाते हुए कहता है, लेकिन तुमने तो कहा था कि तुम उन्नीस साल की हो। ये सुनकर मुराई कहता हाँ ये सही कह रही है। तब ओनिजुका रजिस्टर को निकालते हुए उसकी अटेंडेंस देखता है, जहाँ पर वो उसका नाम देखता है। ये देखकर वो बहुत ज्यादा शॉक्ड होता है। तब कंजाकी उसे बताती है, मैं बहुत ही दिनों से स्कूल नहीं आई थी, लेकिन अब मैं आने लगी हूँ। ये सुनकर ओनिजुका उसका कॉलर पकड़ते हुए कहता है, आखिर तुम अपने आप को क्या समझती हो, तुमने मुझे कल रात पुलिस वालों से पकड़वा दिया था। तब वो लड़की बताती है, मैंने तो वहाँ पर कुछ भी नहीं बोला था, बल्कि मैं तो वहाँ पर हेल्प मांगने गई थी, इसमें मेरी क्या गलती है, पुलिस वालों ने तो तुम्हें ही पकड़ लिया था। तब ओनिजुका उससे कहता है, मुझे तेरी बात नहीं सुननी। तब कंजाकी बोलती है, ओ किंग कोबरा, ये तो बहुत ही क्यूट है। ये सुनकर ओनिजुका बोलता है, मैं तुम्हारी बातों में नहीं आने वाला। लेकिन तभी वो देखता है कि एक सांप उसके मेन पार्ट पे काट लेता है। ये देखकर वो बहुत तेज से चिल्लाने लगता है और वो हेल्प मांगने लगता है। ये सब देखकर क्लास के बच्चे भी इधर से उधर भागने लगते हैं और कंजाकी ओनिजुका पर हंसने लगती है। इधर ओनिजुका भागते हुए स्टाफ रूम में आता है, जहाँ वो टीचर से हेल्प माँगता है। ये देखकर मिसुकी बोलती है, ओनिजुका सर, क्या हुआ? फिर सभी टीचर देखते हैं कि ओनिजुका का हाफ़ पैंट खुला हुआ था और उसके मेन पार्ट पे सांप ने काट लिया था। ये देखकर वो सभी परेशान होते हैं। तब एक टीचर कहता है, ये तो किंग कोबरा है, जो कि बहुत ही पॉइजनस होता है। और फिर वो सभी टीचर हल्ला करने लगते हैं। तभी वहाँ पर प्रिंसिपल मैम आती है और उनसे पूछती है कि आखिर यहाँ पर क्या हो रहा है। ये देखकर ओनिजुका प्रिंसिपल मैम के पास जाता है और वो उससे हेल्प माँगता है। तब प्रिंसिपल मैम उसे देखते हुए कहती है, मिसुकी मैम, जल्दी से मेरे लिए सीजर लेकर आओ, हमें इसे काट कर निकालना पड़ेगा। ये सुनकर ओनिजुका डरते हुए कहता है, क्या आप इसे काट कर निकालने वाली हो? लेकिन अभी तक मैं वर्जिन हूँ। तब प्रिंसिपल मैम बोलती है, लेकिन हमें इस पार्ट को काटना पड़ेगा, नहीं तो जहर तुम्हारे पूरे बॉडी तक फैल सकता है। और फिर वो उसे काटने के लिए जाती है, लेकिन ओनिजुका यहाँ पर बहुत ज़्यादा डर रहा होता है। तब प्रिंसिपल मैम बाकी सब टीचर को ओनिजुका को पकड़ने के लिए बोलती है और फिर वो उसे काटने जाती है। तब ओनिजुका जैसे सांप को पकड़ के खींचता है, तब वो देखता है कि सांप के ऊपर एक कवर होता है जो कि फट जाता है। ये देखकर प्रिंसिपल मैम कहती है, ये तो बस एक रेटल स्नेक है जो कि पॉइजनस नहीं होता। उसके बाद ओनिजुका को चैन के साथ आती है। तब प्रिंसिपल मैम उससे पूछती है, आखिर आपके साथ ऐसा किसने किया? ये सुनकर ओनिजुका चिल्लाते हुए कहता है, ये काम उस लड़की कांजाकी का है। उसका नाम सुनते ही क्लास के सभी टीचर बहुत ज़्यादा शॉक्ड होते हैं और वो बोलते हैं कि आखिर वो स्कूल कब से आने लगी। तभी वहाँ पर पीटी वाले टीचर आते हैं और वो चिल्लाते हुए कहते हैं कि कंजाकी आ चुकी है। फिर प्रिंसिपल मैम शॉक्ड होते हुए बोलती है, अगला पीरियड किसका है? थ्री फोर क्लास में। ये सुनकर मिसुकी मैम बोलती है, मेरी क्लास है। और वो बहुत ज़्यादा शॉक्ड होती है कि आखिर होने क्या वाला है और ये सीन यहीं कट होता है। अब हमें क्लास का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कंजाकी बैठी होती है। तभी काकोजी उससे पूछता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? ये सुनकर कंजाकी उसे हेलो बोलती है और उसे बोलती है कि तुम कैसी बातें कर रहे हो, मैं यहाँ पर क्यों आऊँगी? ऑफ़ कोर्स सी बात है, एक स्टूडेंट स्कूल में पढ़ने के लिए आती है। तब काकोजी उससे बोलता है, मुझे पता है मियाबी ने तुम्हें यहाँ पर आने के लिए बोला होगा। ये सुनकर कंजाकी बोलती है, मैं तो यहाँ पर इसलिए आई हूँ क्योंकि मुझे मियाबी ने बताया था कि यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टीचर आने वाला है। तभी क्लास में मिसुकी मैम आती है, जिन्हें देखकर सारे बच्चे ग्रीट करते हैं। तब कंजाकी खड़े होते हुए अपना इंट्रोडक्शन देती है। यह सुनकर मिसुकी मैम बोलती है, ठीक है, अगर तुम्हें कोई क्वेश्चन पूछना हो तो मुझसे पूछ सकती हो और अभी के लिए बैठ जाओ। तब कंजाकी बैठ जाती है। ये देखकर मिसुकी मैम को लगता है ये तो बहुत ही अच्छी बच्ची है। फालतू में ही सारे टीचर परेशान हो रहे थे। अब हम देखते हैं कि मिसुकी मैम उन सबको पढ़ाना शुरू करती है। फिर वो कुछ देर पढ़ाने के बाद बच्चों से पूछती है, ओके तो बताओ अगला सेंटेंस कौन पढ़ेगा? ये सुनकर कंजाकी अपना हाथ खड़ा करती है, जो देखकर कागोजी थोड़ा शॉक्ड होता है। वो समझ जाता है कि कुछ तो होने वाला है। तब कंजाकी कहती है, मैं पढ़ना चाहूँगी, लेकिन उससे पहले मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ। तब मिसुकी मैम बोलती है, ठीक है पूछो। तब कंजाकी बोलती है, जैसा कि आपने कहा कि चाइना में कन्फ्यूशियस शब्द बहुत ही हार्ड होता है। और फिर कंजाकी चाइनीज़ में बोलती है, जो कि मुझे समझ नहीं आता।
उसके बाद कंजाकी उस वर्ड को एलोबरेट करने लगती है। ये सुनकर तो मिसुकी मैम शॉक्ड होती है और वो सोचती है कि आखिर ये क्या बोले जा रही है, मुझे तो इसके बारे में कुछ पता ही नहीं है। उसकी चाइनीज़ लैंग्वेज को सुनकर तो मित्सुकी मैम सदमे में चली जाती है और ये सीन यहीं कट होता है। अब हमें मित्सुकी मैम को दिखाया जाता है, जो कि अपना रेजिग्नेशन लेटर लिख रही होती है। तभी वहाँ पर ओनिजुका आता है, जो देखकर बहुत ही शॉक्ड होता है और वो मिसुकी मैम के दोनों हाथों को पकड़ लेता है ताकि वो रिजाइन ना करे। तब मिसुकी मैम चिल्लाते हुए कहती है, मुझे अकेला छोड़ दो, आखिर मैं कैसी टीचर हूँ जो अपने एक स्टूडेंट का आंसर भी नहीं दे पा रही। मैं तो एक नंबर की लूजर हूँ, आखिर मैं टीचर कैसे बन गई? ये बोलने के बाद वो रोने लगती है। ये सुनकर ओनिजुका थोड़ा शांत हो जाता है। तभी वहाँ पर एक टीचर बोलता है, ये सब तो कंजाकी की चाल है। वो हमेशा टीचर के साथ ऐसे ही करती है। कायदे से कहे तो वो एक ट्रिक्स्टर है, जो कि ऐसे क्वेश्चन पूछती है जिसका जवाब टीचर भी नहीं दे पाते और वो डिप्रेस हो जाते हैं कि उन्हें इसके बारे में पता नहीं है। इसी कारण स्कूल में बहुत सारे टीचर्स ने जॉब छोड़ दी। ये सुनकर ओनिजुका बोलता है, फिर तो उसे स्कूल से निकाल देना चाहिए। तो आप सबने उसे स्कूल से निकाला क्यों नहीं? तब वो टीचर कहता है, क्योंकि वो जो भी काम करती है, उसका हमारे पास कोई भी एविडेंस नहीं है। वो लड़की बहुत ही चालाक है, जो अपना काम करने के बाद थोड़ा सा भी एविडेंस नहीं छोड़ती। ये सुनकर ओनिजुका गुस्से में एक स्टिक उठाता है और अपना हुलिया बदलते हुए कहता है, ठीक है, मैं समझ गया, आखिर उस टाइप की लड़की को कैसे संभालते हैं। तब वो टीचर ओनिजुका को समझाता है कि ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ओनिजुका उसकी बात नहीं मानता और वो अपनी क्लास की तरफ़ बढ़ने लगता है। तब वो टीचर कहता है, वो लड़की बहुत ही स्पेशल है। अब हम देखते हैं कि ओनिजुका कंजाकी के पास पहुँच जाता है, जिसे कंजाकी देखकर हेलो बोलती है। तब ओनिजुका उसका हाथ पकड़ते हुए कहता है, मैं तुम्हें उल्टा लटका दूँगा और तुम्हें स्विमिंग पूल में तब तक डुबाऊँगा जब तक तुम्हारा दिमाग ठिकाने नहीं आता। इधर हम देखते हैं कि वाइस प्रिंसिपल और बाकी सभी टीचर उसी क्लास की तरफ़ भागते हुए आ रहे होते हैं। तभी वहाँ पर मिसुकी मैम आती है, जो ओनिजुका को ऐसा करने से रोकती है और कहती है कि ये मेरी ही गलती है कि मैंने ज़्यादा पढ़ाई नहीं की। तब ओनिजुका बोलता है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मैं इस लड़की को संभाल लूँगा। तभी वहाँ पर वाइस प्रिंसिपल और बाकी के टीचर आते हैं, जो उसे ऐसा करने से मना करते हैं। तब ओनिजुका बोलता है, आपको बीच में आने की ज़रूरत नहीं है, मैं इस लड़की को संभाल लूँगा। लेकिन वहाँ के दो टीचर ओनिजुका को पकड़ लेते हैं। फिर वाइस प्रिंसिपल बीच में आते हुए कहते हैं, तुम्हें पता भी है, ये लड़की कौन है? ये लड़की हमारे स्कूल की सबसे स्पेशल है। तब ओनिजुका बोलता है, ये तुम क्या बकवास कर रहे हो? ये सुनकर वाइस प्रिंसिपल उसके हाथों को दूर करते हुए कहते हैं, तुम्हें पता भी है, इस लड़की का आईक्यू 200 है और ये हमारे स्कूल की शान है। ये सुनकर तो मिसुकी मैम को शौक लगता है। तब ओनिजुका बोलता है 200 आईक्यू तो क्या हुआ? तब वाइस प्रिंसिपल बोलता है, अगर इसे कुछ हुआ तो तुम्हें स्कूल से फायर तो किया जाएगा ही, बल्कि तुम्हारे साथ बहुत कुछ होने वाला है। तब ओनिजुका वाइस प्रिंसिपल को साइड करते हुए कहता है, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। और वो कंजाकी के पास जाते हुए बोलता है, तुम्हारा क्लास में स्वागत है, मैं तुम्हें अच्छे से ट्रीट करूँगा। फिर वो बोलता है, चलो क्यों ना हम लैंग्वेज क्लास को स्टार्ट करें। सबसे पहला क्लास होगा हैंड साइंस, और वो उसे मिडल फिंगर दिखाता है। इसी के साथ ही एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है।